बोल मेरे श्री गूरू महाराज की जय श्री परम्हन स्त्याल जी महाराज की जय पुराने जमाने में यातायात के साधन सुघमना होने के कारण मनुष्य जब तीरत् ही आत्राक पू निकलते थे तो ऐसा ही प्रवंध करके निकलते थे कि यदि लोटने का अवसर न मिले तो पीछे घर के लोगों को घर के धन दौलत का पता उनकी बहीयों से लग जाए एक प्रकार से यह महाप्रस्थान यात्रा ही होती थी अता एक बार एक महाजन ने यात्रा जाते समय पीछे का संकल्प मिटाने के लिए बही में एक पत्तर में ऐसा लिखा इवुत्रों मेरे मरने के पश्चात मेरी परतिष्ठा को वैसे ही बनाए रखना जैसी की वह है उसे बढ़ाना दी इसी प्रकार घटाना नहीं तभी पिता के रिन से उलिण हो सकोगे मेरे पास अपार संपत्ती है अत है उसे तुम युक्ति से व्याय करना तुम्हें कभी कश्ट नहीं होगा इस संपत्ती को व्यर्थ नश्ट न करना और योग के व्यवसाय में ही लगाना परन्तु यदि देवश व्यापार में हानी हूँ और धन की आविशक्ता हो दश्मी के दिन पहर के दिन चड़े अपने घर के पास वाले शिवाले के कलश में रखा है, जब आविशकता पड़े तो खोद कर निकाल लेना, यह मारमिक शब्द लिखकर पत्र समात कर दिया गया था और बड़ी क्यात्रा पर चला गया था, बहुत वरश बीतने पर भीवह प्यात्रा से न लोटा, अतह सबने सोचा कि वह मर गया है, कुछ समय पश्चात, लक्ष्मी अपने चंचल स्वभाव के अनुसार उस घर को छोड़ कर चली गई, ब्यवसाय में हाली हुई, बड़िक पुत्र चिंतित हुए, बनिया वृत्ति ऐसी होती है कि जब घाटा अतह उन सबों ने भी वहिये टोलनी चालू की, तो उन्हें पिता का लेख मिल गया, पत्र के अनुसार कारे करने के लिए बड़े भाई ने तीनों छोटे भाईयों से कहा, मंदिर का कलश उतरवा दो, इसी में पिता जी ने धन रखा है, छोटे भाई कहने लगे, मंदिर मे कलश चड़ाया जाता है, उतारा नहीं जाता, इस लेख का कुछ और ही भाई होगा, किसी और से सलाह लेनी चाहिए, बड़ा भाई बुला, नादान, बनिये का पुत्र और दूसरे के पास जाकर वहियों का हिसाब उचित, मैं वहि खाता, अच्छी तरह जानता हो, जो बुला कर कलश गिरवाना आरंभ कर दिया, यह देखकर सारे नगर में हाहाकार मच गया, सब शहर के लोग उन वणिक पुत्रों को धिकारने लगे, और कहने लगे, अरे सच मुझ कलीकाल आ गया है, शंकर जी का मंदिर आज तक किसी ने नहीं गिराया, पिता ने द्रव्य ल नहीं जानते कि द्रव्य कैसे रह सकता है, इस प्रकार चारों और से फटकार पढ़ने लगी, इस सारी बात का पता, उस वणिक के एक व्रिद्ध मित्र को भी लगा, वह बहुत ही चतुर और अनुभवी था, वह उन लड़कों के पास पहुँचकर बोला, बच्चों, तु भले आदमियों कहीं कलश में भी अपारधन समा सकता है, बहियों में क्या लिखा है, तुम समझे नहीं होगे, बही लाओ, मैं भी देखूं उसमें क्या लिखा है, लड़कों ने तुरंत बही को लाकर उनके सामने रख दिया, बही को पढ़कर व्रिद्ध ने कहा, तुम्ह मंदिर को बने तो बहुत समय हुआ, और यह द्रव्व पीछे गाड़ा गया है, चैत्रसुदी दश्मी आने दो, तब इसकी पूरी पूरी खोज हो सकेगी, कि धन गाड़ने को लिखा है या क्या, चैत्रसुदी दश्मी के दिन उन वणिक पुत्रों ने उस व्रिद्ध त मुझे यह बतला सकते हो, कि मंदिर का कलश कहा है, जो कोई सबसे पहले कलश को चुएगा, उसी को द्रवदे मिलेगा, जब तीन पुत्र जियोंतियों करके कलश को चुने के लिए चढ़ने लगे, तब चौथा पुत्र जो बुधिमान था, उसने विचार किया, मैं तो चाया है, वह भी तो कलश ही है, इस से चलो उसी को जाकर चूलो, वह तुरंट कलश की चाया पर जाकर खड़ा हो गया, यह देखकर वृद्ध ने तीनों से कहा, अरे अग्यानियों नीचे उतर आओ, कलश को तो तुम्हारे चोटे भाई ने चूलिया है, तीनों ने कहा, उ तेरी कलश है, यहीं खोदो, तब तुम्हारा द्रव्य तुमको मिलेगा, तुम्हारे पिता ने कलश गिराने को नहीं लिखा, खोदने को लिखा है, सो क्यों भूलते हो, वृद्ध के कहने पर सबने कलश की छाया की जगह वृद्ध भी को खोद कर बहुत धन प्राबत किय तक पश्चात चारों प्रसन्न होकर वृद्ध ताउजी की प्रसंशा करने लगे, आप हमारे पिता के मित्र हैं, तो हमारे पिता दुल्य ही है, आपके कारण ही हमें यह द्रव्य मिला है, हम आपका बड़ा उपकार मानते हैं यह सुनकर वृद्ध ने उत्तर दिया, भाई द्रव्य तो तुम्हारा ही था, तुमको मिला, इसमें मेरा क्यांकार, मैंने कुछ अपने गांट से तो निकाल कर दिया ही नहीं है, तुम अज्ञान के कारण इस भेद को नहीं जानते थे, सो मैंने तुमको बता दिया, खाओ पियो, सुमार्ग में लगाओ, ऐसा कहकर रिद अपने घर चला गया, बस इतना ही काम संथ सद्गुरू का होता है, जो अज्ञानी जीव, गुरू ज्ञान को न मानते हुए, सारी आयू, उस तक पोथियों को ही टटोलते रहते हैं, परन्तु उसके भेद को नहीं पा सकते, किताबों को बढ़ना सहज है, उसका अनुभव बिना गुरू के कठिन है, इसी प्रकार अज्ञान रूपी अंधकार में भटकने वाला अज्ञानी जीव, अपने सच्चिदानन्द स्वरूप को नहीं जान सकता, उसको गुरू सहज ही में निज स्वरूप का ग्यान करा द देते हैं, गुरू की यही बड़ी भारी क्रिपा और देन हैं कि अपने को भूले हुए जीवों को उनका निज स्वरूप दर्शा दें, सारांश यही है कि बिना गुरू के परंपत की प्राप्ती नहीं होती पुल जय काराम, बोल मेरे श्री गुरु माराजी की है